हेलो बच्चों, आप लोग का आपके अपनी यूट्यूब चैनल NTR Maths में स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे बहुपद। ये आपका क्लास टेंथ का होने वाला है, क्लास टेंथ का है। कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ओनली सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को डील करना सीखेंगे कि कैसे उसको सॉल्व करते हैं विद इन सेकेंड। तो सबसे पहले जान लो कि अगर किसी पॉलिनोमियल होने की शर्त क्या होता है। कोई की अगर पॉलिनोमियल है आपका, सपोज मान लीजिए कि x square plus two x plus three दे दिया ऐसे, और पूछ देगा कि भाई पॉलिनोमियल है कि नहीं, तो पॉलिनोमियल होने का शर्त ये होता है कि कोई भी आपका वेरिएबल है, कोई भी वेरिएबल, वेरिएबल का मतलब कि एक्स दे रखा हो, वाई है, जेड है, पी है, टी है, वगैरह वगैरह कुछ भी दे रखा हो, तो इसके पावर को आपको देखना है। क्या देखना है आपको? इसको पावर को देखना है। और पावर को देखते ही आपको ये कंज्यूम कर लेना है यहाँ पे कि पावर जो होगा इसका, यानी पावर यानी कि घात जो होगा वो एक तरह का क्या होना चाहिए, होल नंबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? होल नंबर होना चाहिए। होल नंबर का मतलब होता है पूर्ण संख्या, ठीक है, पूर्ण संख्या। अब पूर्ण संख्या का मतलब आप जानते होंगे क्या, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ग्यारह वगैरह जो है सो है। बात समझ गए इतना? यानी कि अगर कोई वेरिएबल है आपकी, इसके पावर जीरो दे दिया तो ये आपका क्या है, पॉलिनोमियल हो सकता है। वन दे दिया हो सकता है, टू दे दिया हो सकता है, तीन दे दिया हो सकता है। कब नहीं होगा, कब नहीं होगा उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, देखते हैं यहाँ पे कि सपोज मान लेते हैं कि x के पावर माइनस वन दे दिया तो ये आपका पॉलिनोमियल नहीं होगा। X के पावर माइनस टू दे दिया पॉलिनोमियल नहीं होगा। X के पावर फ्रैक्शन वाला पावर दे दिया पॉलिनोमियल नहीं होगा। रूट दे दिया पॉलिनोमियल नहीं होगा। क्यूब रूट दे दिया यहाँ पे, ठीक है, ये आपका पॉलिनोमियल नहीं होगा। X के पावर एक बटा चार दे दिया, फोर्थ रूट दे दिया, पॉलिनोमियल नहीं होगा। That means अगर किसी वेरिएबल पे वेरिएबल पे अगर कोई फ्रैक्शन पार्ट आपको दे दे, फ्रैक्शन यानी कि भिन्न संख्या दे दे, क्या दे दे, भिन्न संख्या दे दे, या फिर कोई निगेटिव नंबर दे दे, ठीक है, निगेटिव नंबर दे दे यानी कि ऋणात्मक संख्या कोई दे दे, ऋणात्मक संख्या कोई दे दिया जाए आपको, तो क्या होगा, वो पॉलिनोमियल नहीं कहलाएगा अगर घात पे सब रहा तो। बात क्लियर समझ गए इतनी। अब चलिए कुछ और हम लोग देखते हैं, कुछ एक्स्ट्रा बातें। अब देखते हैं कि अगर पावर पे डिग्री की रहे, सपोज मान लेते हैं कि डिग्री अगर वहाँ पर वन दे दे, क्या दे दे, वन, यानी घात अगर x के पावर अगर वन दे दे तो इसको क्या कहिएगा आप लोग, इसको बोलिएगा रैखिक बहुपद, ठीक है, क्या बोलिएगा, रैखिक बहुपद। यानी कि अगर डिग्री का वैल्यू अगर वन हो तो रैखिक कहलाएगा, डिग्री का वैल्यू अगर टू हो तो आपका द्विघात कहलाएगा, द्विघात बहुपद। अगर डिग्री का मान तीन रहे, ठीक है, कोई भी वेरिएबल पावर क्या रहे मैक्सिमम अगर तीन रहे तो आप किसको क्या बोलोगे, त्रिघात बोलोगे, त्रिघात बहुपद। इंग्लिश में बोलते हैं इसको लीनियर, आपने अगर इंग्लिश पढ़ा होगा तो लीनियर पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बोल देते हैं इसको आप, ये आपका हो जाएगा क्यूबिक पॉलिनोमियल। और अगर x के पावर चार दे दिया जाए आपको, ठीक है, तो चतुर्थ घात क्या बोलते हैं उसको, चतुर्थ घात इंग्लिश में बोल देते हैं इसको bi quadratic, bi quadratic polynomial. बात समझ गए। अगर डिग्री पूछे तो यही रहेगा, मैक्सिमम घात पूछे तो भी यही रहेगा। बात समझ गए इतना। अगर इसका रूट्स पूछ दे, रूट्स, रूट्स का मतलब होता है मूल, या फिर अपने शॉर्ट भाषा में बोलते हैं भाई जी, तो इसको बोलते हैं कि आंसर कितना निकलेगा। अगर कोई द्विघात समीकरण दे रखा है तो उसका रूट्स कितना होगा, अगर कोई द्विघात समीकरण दे रखा है तो उसका मूल कितना होगा, अगर द्विघात समीकरण दे रखा है तो उसका आंसर क्या वो निकलेगा, ये भी पूछ सकता है आपसे। तो क्या होगा कि जो भी इसका डिग्री है वही इसका आंसर होगा। सपोज कोई त्रिघात दे रखा है और उसका पूछ दे कि रूट्स कितना होगा, तो मैक्सिमम रूट्स होता है आपका टू, और त्रिघात के लिए तीन, चतुर्थ घात के लिए चार हो जाएगा। जो भी घात रहेगा वो लगा देना है। चलिए मान के चलते हैं कोई आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन इस तरह से दे रखा है, a x plus b x plus c, ये जो है आपका ये जनरल फॉर्म होता है लिखने का, यानी कि सामान्य विधि होता है, सामान्य तरीका होता है लिखने का, कोई भी द्विघात समीकरण लिखने का तरीका होता है। अगर रैखिक की बात की जाए तो ए एक्स प्लस बी लिख दीजिएगा, where a not equal to zero, इस वाले केस में a not equal to zero. जो भी अगर क्वाड्रेटिक है तो मैक्सिमम घात देखना है, मैक्सिमम घात के बगल वाला जो कोएफिशिएंट होता है वो आपका जीरो के बराबर नहीं हो सकता है। क्लियर। अगर त्रिघात की बात की जाए तो ए एक्स क्यूब प्लस में बी एक्स स्क्वायर प्लस में सी एक्स प्लस में डी होगा, और एक्स क्यूब के बगल वाला जो दिख रहा है आपका ए, ये आपका जीरो के बराबर नहीं खे होते। समझ गई। चलिए इतना का बात समझ गए होगे तो आपको आसानी होगी क्वेश्चन करने में। सपोज मान लेते हैं कुछ क्वेश्चंस और देख लेते हैं इसमें कि a x square plus b x plus d, d नहीं सी ले लेते हैं, सी इक्वल टू जीरो। अगर कोई आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा है और इसका दो रूट्स, एक अल्फा है और एक आपका बीटा है, एक अल्फा है और एक आपका बीटा है, तो अल्फा इंटू बीटा पूछ दे आपसे, अल्फा इंटू बीटा पूछ दे तो आपको बोलना है माइनस का बी बटे ए होता है फॉर्मूला के अकॉर्डिंग, और अल्फा प्लस बीटा पूछ दे, अल्फा प्लस बीटा पूछ दे तो होता है आपका, उल्टा मैंने कर दिया, यहाँ पे होता है आपका सी बटे ए और प्लस वाला में होता है माइनस का बी बटे ए। ठीक है, बात समझ गए, माइनस का बी बटे ए प्लस के लिए और इंटू में सी बटे ए। चलिए अगर ये दोनों आपको गिवन है किसी क्वेश्चन में क्या किया जाए कि अगर आपको ये दोनों गिवन है कि आपको बोल दिया जाए कि मूलों का योग, मूलों का योग बराबर माइनस का बी बटा ए होता है और मूलों का गुणनफल बराबर सी बटा ए हो तो द्विघात समीकरण आपसे पूछ देगा। चलिए बताइए भाई द्विघात समीकरण क्या लिखे हो, कैसे लिखोगे। तो आपको क्या करना है कि एक्स स्क्वायर माइनस जो मूलों का योगफल होता है, that means ये आपका अल्फा प्लस बीटा बोल सकते हो इसको, इसको अल्फा इंटू बीटा बोल सकते हो। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा अल्फा प्लस बीटा एक्स और प्लस में अल्फा इंटू बीटा, ये होता है आपका द्विघात समीकरण अगर आपको ये दोनों बातें पता हैं तो। अब इतना जानकारी ले ली हो तो आप क्वेश्चन आराम से डील कर सकते हो। अब हम चलते हैं क्वेश्चन पे कि क्वेश्चन कैसे कैसे सॉल्व करेंगे और फटाफट से क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन आपका ये रहा, निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है। देखिए आते आते इसने डाल दिया बहुपद नहीं है से बताना है। ये आपका बहुपद है, है भाई, अचर बहुपद बोलाता है। वह देखो वेरिएबल कहाँ पे आपका y है, y variable है ना, एक्स वाई जेड वाला पार्ट, इसका पावर में क्या है दो दे रखा है जो कि होल नंबर है, ये भी आपका बहुपद होगा। और देखते हैं यहाँ पर फोर एक्स स्क्वायर, एक्स के पावर देखना है सिर्फ, यहाँ पर देखिए एक्स पावर क्या है एक है, तो यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो है, यानी कि ये भी आपका बहुपद होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए तो जरा ये जो वेरिएबल दे रखा है एक्स के लिए क्या लगा रखा है रूट, मैंने आपको बताया था अगर रूट वाला केस आ जाए यानी कि रूट के लिए क्या करोगे आप, एक्स के पावर में एक बटा दो हो जाएगा, that means fraction part है, ये आपका बहुपद नहीं होगा। बात समझ गए इतनी सी, आगे देखते हैं। चलिए क्वेश्चन है कि घात एक वाले यानी कि जिसका घात एक होगा वो बहुपद क्या कहलाएगा, द्विघात कहलाएगा, त्रिघात कहलाएगा, बहुपद कहलाएगा या नहीं, या फिर रैखिक कहलाएगा। तो मैंने बताया था कि घात अगर एक हो तो रैखिक, घात अगर दो हो तो द्विघात, घात अगर तीन हो तो त्रिघात कहलाता है। ठीक है, यानी कौन सा जाएगा एक घात वाले के लिए रैखिक बहुपद। नेक्स्ट देखिए फटाफट से देखिए, लिखा हुआ है कि त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होगा, जनरल फॉर्म लिखने का क्या होगा। देखो क्यू है यहाँ पे A x cube B x square C x D है ना, कंटिन्यूअस देखो डिक्रीमेंट होता रहा है तीन दो एक, यहाँ पे ये तो आपको होगा नहीं क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन का दे रखा है, यहाँ पे फोर्थ रूट दे रखा है और ये आपका देखो दो दो दे रखा है। त्रिघात के लिए कम से कम भाई तीन पावर तो होना चाहिए मैक्सिमम, और इसी में दे रखा है इकलौता यही है भाई जी बचा हुआ, इसमें फोर्थ पावर, इसमें दो पावर, इसमें भी दो पावर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए आगे देखते हैं फटाक से, दिया गया कुछ आपका इस तरह से, कौन रेखीय बहुपद व्यंजक है। रेखीय बहुपद व्यंजक होने का मतलब कि पावर कितना होना चाहिए, मैक्सिमम एक होना चाहिए, मैक्सिमम पावर कितना एक, तो मैक्सिमम पावर आपको एक यही दिख रहा है आपको, यही इसका आंसर हो जाएगा। इसमें देखो दो पावर दे रखा है, हालांकि तो बहुपद है भी नहीं क्योंकि एक बटा एक्स दे रखा है, ऊपर जाएगा तो हम निगेटिव ले लेगा। ये आपका क्वाड्रेटिक जला गया, ये आपका सेवेंथ रूट है, है ना, इसे पावर कितना दे रखा है सेवन, तो ये आपका सात बहुपद वाला होगा जो भी होगा, ये आपका आंसर बना ए जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाक से देखते हैं। देखिएगा यहाँ पे कि बहुपद four x square minus four x plus one के मूलों का गुणनफल क्या होगा। मैंने बताया था मूलों का गुणनफल मतलब क्या होता है, देखो जरा आप फटाक से फिर से देख लो एक बार और। देखो मूलों का गुणनफल क्या होता है, मूलों का गुणनफल सी बटे ए होता है। तो यहाँ पर सी वाला पार्ट कौन सा दिख रहा है आपको, सी का पार्ट ये होता है, ये होता है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ए कहलाएगा, एक्स के पास वाला बी कहलाएगा और जो लास्ट में बचता है वो आपका सी कहलाएगा। तो मूलों का गुणनफल जो होता है आपका सी बटे ए के बराबर होता है और यहाँ पे सी कौन सा दिख रहा है एक, और एक बटे ए क्या जाएगा चार, यानी एक बटे चार इसका आंसर जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है। चलिए बढ़ते हैं आगे, बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, बहुत ईजी चैप्टर होता है आपका। यदि बहुपद p x x square minus two x plus पाँच के शून्यक अल्फा इंटू बीटा हो, अल्फा बीटा हो, जो भी हो, तो आपको क्या करना है, अल्फा इंटू बीटा का मान निकालना है, अल्फा इंटू बीटा का मान निकालना है। और अल्फा इंटू बीटा का मतलब क्या होता है, वही बात फिर से b by a c by a. देखो जरा मूलों का गुणनफल पूछे, अल्फा प्लस बीटा पूछेगा तो माइनस का बी बटा ए, मूलों का गुणनफल पूछे अल्फा इंटू बीटा पूछे तो सी बटा ए, यानी सी पार्ट क्या जाएगा, यहाँ पर देखिएगा पाँच, पाँच के बटा में एक्स स्क्वायर का पार्ट क्या है एक, पाँच बटा एक यानी पाँच आएगा, यानी कि पाँच आपका प्लस वाला आंसर जाएगा पाँच। क्लियर, आगे देखते हैं।
देखिएगा यहाँ पे दे रखा है कि एक द्विघात बहुपद के मूलों का योगफल तथा गुणनफल क्रमशः क्या दे रखा है भाई, इधर दो दे रखा है, दिख रहा है आपको, तथा पंद्रह है, तो द्विघात बहुपद क्या होगा। मैंने अभी भी बताया आपको कि मूलों का योगफल और गुणनफल दे रखा हो तो द्विघात बहुपद लिखने का तरीका यही होता है, बस यहाँ पर योगफल और यहाँ पर गुणनफल चिपका दीजिए। तो योगफल कितना दे रखा है देखो जरा फिर से, योगफल है आपका दो और गुणनफल है आपका पंद्रह। तो योगफल के लिए क्या करिएगा, दो रख दीजिए, तो यहाँ पे आपको रख लेना है दो एक्स और प्लस में यहाँ पे पंद्रह, माइनस का माइनस रहेगा, एक्स स्क्वायर एक्स जहाँ का तहाँ रहेगा, बस योगफल के लिए दो, गुणनफल के लिए पंद्रह, तो x square minus two x plus पंद्रह इसका आंसर होगा। देखो जरा कहाँ पर दे रखा है, x square minus two x plus पंद्रह, ऑप्शन नंबर सी गया आपका आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्यारा सा क्वेश्चन फिर से आपके सामने आ गया है, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह के शून्यक होंगे, यानी इसको सॉल्व कर लीजिए आप, सिंपल सा फंडा है। देखिए सॉल्व कीजिए जरा सा कि एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह बराबर जीरो रख दीजिएगा, शून्यक निकालना है तो सॉल्व करिएगा तो एक्स स्क्वायर का मान प्लस का ग्यारह इधर चला जाएगा, एक्स का मान निकलेगा रूट ग्यारह, रूट ग्यारह का मतलब प्लस माइनस लग जाएगा आपका, है ना। तो प्लस माइनस कौन सा गया आपका, ये देखो इसके पहले कुछ नहीं है तो आपका प्लस मान के चलना है, और यहाँ पर माइनस नहीं रखा है, इस वाले में दोनों प्लस है, इस वाले में रूट लगाया ही नहीं, इस वाले में एक रूट है, एक रूट है ही नहीं, दोनों में रूट लगेगा प्लस माइनस के साथ। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बोला है कि शून्यक चार सात वाले द्विघात बहुपद की संख्या कितनी होगी, तो भाई अनगिनत होगा। कितने सारे ऐसे द्विघात समीकरण होते हैं जिसका आंसर चार और सात होता है। ऐसा तो है ना कि एक ही द्विघात समीकरण ऐसा है जिसका चार और सात आंसर होगा, बहुत सारे द्विघात समीकरण ऐसे होते हैं, बुक में आप देखे होंगे, जिसका आंसर चार और सात दोनों हो सकता है। तो ऐसा बहुपद कितना होगा, अनगिनत होगा। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन जब कभी आए यहाँ पर कुछ भी दे दे उससे कोई फर्क नहीं, एक दे दे, पाँच दे दे, माइनस तीन बटा दो दे दे, रूट तीन दे दे, कुछ भी बहुपद दे दे, अगर इसका द्विघात की संख्या पूछ दे, द्विघात बहुपद कितना ऐसा होगा जिसका आंसर यही आएगा, तो आप बोलिएगा अनगिनत होगा भाई। क्लियर। ऐसा बहुत सारा क्वेश्चन आएगा जिसका आंसर सेम टू सेम आता है, है कि नहीं। कल ही देखो ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन किया था, उसमें मैंने दो क्वेश्चन में करता है, दोनों का आंसर सेम टू सेम आया था। चलिए आगे देखते हैं, आप ऐसे भी होशियार रहो। नहीं देखिए निम्नलिखित में बहु कौन बहुपद है, कौन बहुपद है, तो बहुपद को देखो चेक करो कि x के पावर में क्या दे रखा है, दो, यानी कि ये तो पास हो गया। यहाँ पर देखिए रूट दे रखा है, लेकिन किस पर दे रखा है भाई, तो नंबर पे दे रखा है, ना कि किसी वेरिएबल पे दे रखा है। अगर वेरिएबल पे ऐसा कुछ केस होता है तब हम लोग बोलते हैं बहुपद नहीं होगा। अगर वेरिएबल पे नहीं है, नंबर पे दे रखा है, तो नंबर पे कुछ भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, और यही आपका आंसर होगा, बहुपद यही है। क्योंकि इसमें देखिएगा कि एक बटा में एक्स स्क्वायर दे रखा है, अगर एक्स स्क्वायर नीचे है इसको ऊपर ले चलिएगा तो क्या हो जाएगा आपका, देखो जरा इसको समझो बात को गहराई से, एक बटा एक्स स्क्वायर, that means अगर सिंपल फॉर्म में लिखोगे तो एक्स के पावर क्या होगा, माइनस का टू होगा। और मैंने बताया था कि अगर वेरिएबल पे माइनस लगता है, फ्रैक्शन होता है, यानी एक बटा दो, चार बटा पाँच ऐसे कुछ भिन्न का नंबर आता है, तो आपका बहुपद नहीं कहलाता है।
देखिए रूट दे रखा है, ये तो आपका निगेटिव चला जाएगा, ये नहीं होगा। ये रूट दे रखा है वेरिएबल पे, ये भी नहीं होगा। यहाँ पर देखिए डायरेक्टली माइनस वन दे रखा है, ये भी नहीं होगा। नहीं, कौन बचेगा आपका? बी। नंबर पे कुछ भी रूप से आपको कोई मतलब नहीं, बस वेरिएबल को देखना है आपको, एक्स एक्स को देखना है। क्लियर बात रहा? आगे चलिए समझते हैं। ये देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन दे रखा है आपका कि यदि बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस पाँच के शून्यक अल्फा बीटा हो तो अल्फा बटा बीटा और बीटा बटा अल्फा का मान क्या होगा। तो पहले डील कर लेते हैं, ठीक है। क्या करना है आपको, अल्फा बटा बीटा और बीटा बटा अल्फा, ये रहा क्वेश्चन। इसको सॉल्व करो जरा, एलसीएम वगैरह निकालोगे, अल्फा इंटू बीटा आएगा, इधर आएगा आपका अल्फा स्क्वायर, इधर आएगा आपका बीटा स्क्वायर। इसको और सॉल्व करोगे तो A square plus B square का फॉर्मूला आप इसको बैठाओगे तो जरा देखो क्या लिख सकते हो कि अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर और माइनस टू अल्फा बीटा लिख सकते हैं इसके लिए, आराम से आ जाएगा भाई। और डिवाइड में क्या रहेगा, अल्फा इंटू बीटा। आप इसको फॉर्मूला की तरह ट्रीट कर सकते हो कि A square plus B square equal to होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B. तो यहाँ पे alpha square plus beta square, तो अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha into beta, simple सी बात है। अब देखिएगा कि अल्फा इंटू बीटा यहाँ भी आ गया, अल्फा इंटू बीटा यहाँ भी आ गया और अल्फा प्लस बीटा यहाँ भी आ गया है। अब आपको देख पता है कि अल्फा प्लस बीटा के लिए क्या होता है, माइनस का बी बटे ए होता है। क्या होता है बच्चों, माइनस का बी बटे ए का होल स्क्वायर करना होता है, माइनस टू इंटू सी बटा ए होता है अल्फा इंटू बीटा के लिए, और डिवाइड में फिर से सी बटे ए। इसको ही सॉल्व करना चाहो तो इसको सॉल्व कर लो, अदरवाइज डायरेक्टली वैल्यू प्लेस करो और उसको गुना भाग कर लो। तो देखते हैं यहाँ पे क्या क्या दे रखा है आपको। हमें क्या चाहिए, माइनस का बी बटे ए चाहिए, तो यानी देखिए बी के लिए क्या है, तीन, तीन बटा एक का मतलब एक ही रहेगा, यानी कि माइनस का तीन ले सकते हैं। माइनस का बी बटे ए का मतलब माइनस का तीन का होल स्क्वायर, बटा में एक तो छोड़ दो, नीचे का कोई मतलब नहीं बनता। पुण्य सी बटे ए का मतलब पाँच बटे एक, यानी कि आपको पाँच लेना पड़ेगा यहाँ पे, क्या लीजिएगा यहाँ पे पाँच ले लीजिएगा, और डिवाइड में यही बात रहेगा आपका नीचे तो सिर्फ पाँच रहेगा। बस इसको सिंप्लीफाई कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो माइनस तीन का स्क्वायर नौ होता है, पाँच दूनी का दस हो गया, डिवाइड में क्या हो गया पाँच, ले दे के बचेगा माइनस का एक बटे पाँच, यानी माइनस का एक बटे पाँच ही आपका आंसर होगा। अब जरा चूज करो तो इसमें कहाँ दिख रहा है माइनस का एक बटे पाँच, ये रहा आपका माइनस का एक बटे पाँच। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह में बोल रखा है कि यदि ए और बी बहुपद x square minus x minus one के मूल है तो हमें ज्ञात करना है क्या, एक बटा ए और एक बटा बी ज्ञात करना है। सेम टू सेम वही फंडा अपनाना है आपको, फिर से एक बटा ए और एक बटा बी ज्ञात करना है। एलसीएम ले लीजिएगा, ए बी, बी ऊपर जाएगा, ए इधर आएगा, यानी ले देख वही बात कि ए प्लस बी बटा में ए बी। तो मूलों का योगफल क्या होता है, माइनस का बी बटा ए होता है, और गुणनफल क्या होता है, सी बटा ए होता है। ए से ए खत्म, क्या बचेगा, माइनस का बी बटे सी। तो आपको चूज कर लीजिए माइनस का बी बटे सी कहाँ पे है। तो माइनस का बी का मतलब माइनस का वन और माइनस पहले से लगा हुआ आपका यहाँ पे, देखो तो जरा यहाँ पे इसमें वैल्यू प्लेस करते हैं, हमें क्या आया था, माइनस का बी बटे सी लाना था। तो देखिए माइनस का बी तो माइनस का माइनस रहेगा और बी के जगह पे क्या है, माइनस का वन। एक्स का कोफिशिएंट कुछ नहीं तो आपको एक लेना पड़ेगा, पहले माइनस दे रखा है तो माइनस वन लीजिएगा। सी के लिए क्या करना है, माइनस का वन, तो ले देख के माइनस माइनस प्लस एक बटा माइनस वन, यानी ले देख के क्या बचेगा फाइनली माइनस वन ही आपके पास आएगा। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा बच्चों, बी नंबर ऑप्शन जाएगा माइनस का वन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग माइनस चार और गुणनफल माइनस पाँच होगा। मैंने बताया था आपको, यहाँ पर लिख दूं मैं एक बार कि एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का योगफल इंटू गुणनफल, ये होता है आपका फॉर्मूला। तो शून्यकों का योगफल मतलब कि माइनस का चार, तो माइनस का चार यहाँ पे प्लेस कीजिएगा, पहले से ही माइनस लगा हुआ गया है, यानी माइनस माइनस प्लस का चार, तो प्लस का चार एक तो यहाँ पे दिख रहा है, एक तो यहाँ पे दिख रहा है, ये दोनों तो ऑप्शन कभी होगा नहीं। चलो ए और डी में चूज करना है। गुणनफल मतलब कि माइनस का पाँच, तो गुणनफल यहाँ पर रखिएगा माइनस का पाँच, तो ये देखिए यहाँ पे माइनस का पाँच, यहाँ पे प्लस है, तो आपको तो यहाँ पर माइनस लेना होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट। द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितनी होती है? मैंने बताया है आपको कि द्विघात बहुपद है तो दो होगा शून्यक, अगर त्रिघात होगा तो तीन होगा, चतुर्थघात होगा चार होगा, रैखिक होगा तो एक होगा। ठीक है, जितना घात रहेगा उतना ही उसका शून्यक होगा, उतना ही उसका डिग्री होगा, उतना ही उसका मूल होगा, उतना ही उसका आंसर होगा। समझ गए बात इतना? चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है, कौन सा जो है आपका बहुपद नहीं होगा? तो बताइए, यहाँ पे देखिए रूट लगा हुआ है नंबर पे, पास हो गया, रूट लगा हुआ है नंबर पे, ये भी पास होगा बाद में, यानी कि बहुपद कौन सा है, ये तो है आपका बहुपद, हमें पूछा बहुपद नहीं है। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर है, एक्स है, पास हो गया। यहाँ पे देखिए एक्स के पावर माइनस दे रखा है, मैंने बताया था कि पावर में निगेटिव और फ्रैक्शन नहीं होना चाहिए, तो ये आपका इसमें दे रखा है, यानी कि ये बहुपद नहीं कहलाएगा। और हमसे पूछा भी यही है कि बहुपद नहीं है सो बताइए, यही आपका नहीं है। क्लियर, पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, आगे देखते हैं। सोलहवें क्वेश्चन में है कि बहुपद y square minus six y plus आठ का घात कितना होगा, बस घात पूछा है। तो वेरिएबल देखिए y है, y के पावर कितना मैक्सिमम दे रखा है दो, यानी इसका घात कितना होगा बच्चों, दो हो जाएगा इसका घात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा सत्रह नंबर क्वेश्चन में कि यदि एफ एक्स दे रखा कोई function x cube minus five x square plus two x plus two, तो एफ वन यानी कि एक्स के जब अगर वन प्लेस करते हो तो उसका मान कितना होगा, ये आपसे पूछ दिया है। तो जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे आप वन प्लेस करो, कैलकुलेट करो, आपका आंसर आ जाएगा। तो एक्स का क्यूब मतलब कि एक का क्यूब माइनस पाँच का पाँच एक्स स्क्वायर का तो एक का स्क्वायर प्लस टू का टू इंटू वन का वन प्लस टू का टू, तो एक का एक रहेगा, ये गुना में पाँच का पाँच रहेगा, ये प्लस का टू का टू रहेगा एंड अगेन टू का टू रहेगा, तो दो और दो चार एक पाँच, प्लस का पाँच और माइनस का पाँच आपस में मिलकर कैंसिल, यानी जीरो हो जाएगा इसका। ठीक है, तो आप आंसर आंसर क्या मारोगे, जीरो, ऑप्शन नंबर ए जाएगा इसका करेक्ट आंसर। आगे देखते हैं, द्विघात बहुपद y square plus three y plus दो के शून्यकों का योग कितना होगा। फिर से वापस वही क्वेश्चन शून्यकों का योग वाला पूछ दिया है। तो शून्यकों का योग के लिए हम लोग फॉर्मूला जानते हैं ना कि alpha plus beta equal to क्या होता है, माइनस का बी बटा ए होता है, माइनस का बी बटा ए। तो माइनस का बी बटा ए का मतलब माइनस का माइनस लगा हुआ रहेगा, बी पार्ट कहाँ पे आएगा, वाई के बगल वाला आएगा, तो तीन और डिवाइड में ए का पार्ट कौन होगा, वाई स्क्वायर के बगल वाला होगा, तो वन यानी कि माइनस का तीन इसका आंसर आएगा। तो माइनस का तीन कहाँ दे रखा है, ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। चलिए बताइए इसको कौन बनाएगा कि यदि अल्फा और बीटा किसी द्विघात बहुपद इतना के कितना दे रखा है कि x square x square p x q, x square p x plus में क्यू, ये दे रखा है आपको द्विघात समीकरण, ठीक है। और इसके लिए हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है एक बटा अल्फा और एक बटा बीटा, यदि कि शून्य अल्फा और बीटा किसी बहुपद f x x square plus p x plus q के शून्य हो तो यदि एक बटा अल्फा और एक बटा बीटा इनके शून्य हो तो बहुपद क्या होगा। और ऑप्शन आपको कुछ इस तरह से दे रखा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं जल्दी से। यहाँ देखिए जो भी आपको क्वेश्चन दे रखा है थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है लेकिन मजेदार क्वेश्चन है, है ना। तो देखिए जो आपको दे रखा है उसे आप लिख लो कि आपके पास बहुपद क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर पी एक्स और क्यू दे रखा है आपको, ये बहुपद हमें दे रखा है, इसका अल्फा और बीटा मूल निकालना है। तो अल्फा बीटा मूल ना निकाल कर हमें क्या करते हैं, एक बार अल्फा इंटू बीटा निकाल लेते हैं और एक बार alpha plus beta alpha into beta निकाल लेते हैं, ठीक है। तो जैसे निकालेंगे आप देखिएगा यहाँ पे कि अल्फा प्लस बीटा के लिए क्या होता है, माइनस का बी बटे ए होता है, माइनस का बी बटे ए, that means minus का पी और बटा में ए के लिए एक, यानी माइनस का पी हो गया आपका अल्फा प्लस बीटा। और अल्फा इंटू बीटा के लिए क्या होता है, सी बटा ए होता है फॉर्मूला के अकॉर्डिंग, तो सी पार्ट होता है आपका क्यू और ए पार्ट होता है आपका एक, यानी कि ये सिर्फ क्यू आ गया। क्लियर बात है। अब हमसे ये कहा गया है कि अगर किसी ये आपको दे रखा है तो इसके लिए अल्फा और बीटा दो मूल हुए, लेकिन बताया गया है, पूछा गया है कि कौन सा ऐसा इक्वेशन होगा जिसका एक बटा अल्फा और एक बटा बीटा हो जाए। तो ये दोनों मूल का अगर मैं सम करूं, ये दोनों मूल का अगर मैं सम करूं एक बटा बीटा इतना पार्ट, तो आप जानते होगे कि इसको इतना सोल्व करूँ तो अल्फा इंटू बीटा हो जाएगा आपका ये, ऊपर बीटा और पास में अल्फा, और अल्फा प्लस बीटा के लिए मैंने लाया है माइनस का पी, तो माइनस का पी और डिवाइड में अल्फा इंटू बीटा के लिए लाया क्यू, तो ये आपका माइनस का पी बटे क्यू हो गया। अगेन अगर आप इनका गुणनफल करोगे alpha into beta, alpha into beta गुणनफल करते हैं तो आप पाइए क्या कि एक बटा अल्फा इंटू बीटा आएगा, और एक बटा अल्फा इंटू बीटा निकाला मतलब कि अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू क्या है क्यू, यानी एक बटा क्यू। अब आपको पता है कि इन दोनों का यूज करके मैं इसके रिस्पेक्ट में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन तैयार कर सकता हूँ। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगा क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस एक बटा अल्फा एक बटा बीटा एक्स आ प्लस में एक बटा अल्फा इंटू एक बटा बीटा इक्वल टू जीरो में लगा सकता हूँ यहाँ पे, है ना। चलो एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर, एक बटा अल्फा एक बटा बीटा के लिए वैल्यू क्या है, माइनस का पी बटा क्यू आया है, तो माइनस का पी बटे क्यू, पी बटे क्यू माइनस का, है ना, माइनस का पी बटे क्यू और प्लस में अल्फा इंटू बीटा के लिए क्या है एक बटे क्यू, तो एक बटा क्यू बराबर में जीरो का जीरो।
अब देखिएगा एलसीएम कितना आ गया बच्चों, क्यू आ गया आपका एलसीएम, क्यू एलसीएम आया तो इधर होगा आपका Q x square minus minus मिलके प्लस पी का पी, यहाँ पे एक छूट गया मेरा, एक्स यहाँ पर छूट गया, एक्स और प्लस का वन का वन इक्वल टू जीरो। अब ये क्रॉस मल्टीप्लाई के द्वारा नीचे का क्यू जो है खत्म हो जाएगा, तो फाइनली हमारे पास क्या बच गया, Q square plus P x plus one equal to zero, ये हमारे पास आ गया और यही इसका आंसर होगा। तो देखते हैं कहाँ दे रखा है ऑप्शन में कि क्यू एक्स स्क्वायर प्लस में पी एक्स प्लस वन कहाँ दे रखा है ऑप्शन में। देखिए जरा यहाँ पे Q x square plus P x plus one ये दे रखा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी इसका। क्लियर, बात समझ गए। ये आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन था लेकिन ऑब्जेक्टिव में डाल दिया, कोई बात नहीं, मजा आ गया बना के। देखिए यहाँ पे ये दे रखा है आपको और पूछा है कि ये किसके बराबर है। तो सिंपल सा फंडा है, आपको क्या करना है, सिंपल सा बस फैक्टराइजेशन कर लीजिए, यानी सिंप्लीफाई जो आपको करना था ब्रैकेट तोड़ के। तो वाई स्क्वायर एक बटा वाई या प्लस में तीन दे रखा है, गुना कीजिएगा तो वाई स्क्वायर बटा में वाई हो जाएगा और यहाँ पे थ्री वाई स्क्वायर एक से वो खत्म, यानी कि वाई प्लस में थ्री वाई स्क्वायर आपके पास फाइनली बचेगा। तो चूज कीजिए y plus three y square, तो y plus three y cube है, y plus three y square ये वाला रहा ऑप्शन नंबर डी। ऑप्शन टिक करते समय बारीकी से ध्यान जरूर दीजिएगा। आगे देखते हैं, दो मूलों का योगफल क्या होता है, दो मूलों का योगफल। तो चलिए दो मूलों का योगफल समझते हैं इस बात को यहाँ पे कि आप लोग जानते हो कि x square plus b x plus c लिखते हैं हम लोग, a x square plus b x plus c लिखते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या लिखते हैं एक्चुअली, एक्चुअली लिखते हैं जब योगफल की बात आती है तो अल्फा प्लस बीटा लिखते हैं, माइनस का बी बटा ए, तो माइनस का माइनस रहेगा, बी पार्ट क्या है तो एक्स का कोएफिशिएंट है, यानी कि एक्स का गुणांक है, एक्स का गुणांक है ये। और ए क्या है, ए कहाँ पे है भाई, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर का गुणांक। यानी हमारा जो ऑप्शन दे रखा है कुछ इस तरह से दे रखा है कि माइनस का एक्स का गुणांक डिवाइड में एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो कहाँ पे दे रखा है माइनस का एक्स का गुणांक डिवाइड में एक्स स्क्वायर गुणांक, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, बात समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे कह रखा है कि यदि बहुपद पी एक्स का गुणनखंड एक्स प्लस वन हो तो बहुपद पी एक्स का एक शून्यक होगा, पी एक्स जो है एक शून्यक होगा, क्या होगा, तो आपको सिंपल सा फंडा अपनाना क्या है कि x plus one एक गुणनखंड है तो जीरो, तो x बराबर क्या होगा माइनस वन कर दीजिए सिंप्लीफाई करके। शून्य जब भी पूछे तो इक्वेशन के बाद में क्या लगा दीजिएगा शून्य, और इसको सॉल्व करके x का मान कितना आ गया माइनस का वन, और माइनस का वन इसका आंसर होगा। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखते हैं चार घात वाले बहुपद क्या कहलाता है, तो जब भाई जहाँ पे चार घात होगा तो चतुर्थ घात कहलाएगा, जहाँ दो घात होगा द्विघात कहलाएगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट दे रखा है कि यदि बहुपद तीन, देखिए यहाँ पर दे रखा है त्रिघात बहुपद के बारे में दे रखा है और आपको कुछ इस तरह से पूछ लिया, तो मैं एक बात बता दूं त्रिघात बहुपद के लिए ज़्यादातर पूछता नहीं, लेकिन बता दूं सब चीज़ की डिटेल से।
जब त्रिघात देगा आपको तो समझ लीजिए, सबसे पहले त्रिघात का तब व्यापक रूप होता है A x square b x sorry a x cube b x square plus c x plus d होता है, ये आपका जनरल फॉर्म होता है लिखने का। अगर इसका तीन, आप जानते हो कि अगर मैक्सिमम पावर तीन गया तो इसका बहु शून्यक जो होगा यानी मूल जो होगा अल्फा बीटा गामा होगा। तो एक बार लिखते हैं हम लोग alpha plus beta plus gamma, alpha beta beta gamma gamma alpha, और एक होता है आपका लास्ट में alpha into beta into gamma होता है। तो जैसा हम लोग क्वाड्रेटिक के लिए किए थे याद कि माइनस का बी बटे होता है लिख लेना है, सी बटे होता है लिख लेना है, और फाइनली लास्ट पर जो पार्ट होता है इसमें आपका माइनस का डी बटे ए होता है। बस इतना सा फंडा याद रखना है। तो इसके लिए देखिए जो आपको दे रखा है यहाँ पे, इसके लिए क्या दे रखा है, alpha beta beta gamma gamma alpha, ये दे रखा है ना, डेल्टा अल्फा जो भी दे रखा है, थोड़ा मिसप्रिंट किया गया यहाँ पे। तो आपको क्या करना है इसके लिए, देख रहे हो आप यहाँ पे सी बटे ए निकालना है, तो सी पार्ट क्या आ जाएगा, सी पार्ट देखो यहाँ पे थर्ड वाला पार्ट सी है ना, एक्स का कोफिशिएंट को सी लिया गया है, तो यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट क्या होगा, एक्स का कोफिशिएंट माइनस का तीन होगा और ए लिया गया आपको वापस ए, तो यहाँ पे माइनस का तीन और बटा में ए मतलब छः, तो माइनस का तीन बटे छः हो जाएगा। कैंसिल कीजिएगा, माइनस का एक बटे दो होगा इसका आंसर, माइनस का एक बटे दो। तो माइनस का एक बटे दो कौन सा गया, ऑप्शन नंबर सी। इस बात को आप याद रखो, नोट कर लो, एक बार फिर से देख के नोट कर लो अगर भूल गए हो तो, ठीक है। इतना स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं फटाफट, बहुत सारा क्वेश्चन करना है हमें। देखते हैं आगे कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा बहुपद है जिनके शून्यकों का योगफल माइनस तीन और गुणनफल दो हो। तो आपको पता होना चाहिए कि जब कभी भी योगफल पूछे तो बीच में होता है, गुणनफल पूछे तो लास्ट में होता है। तो प्लस का दो दे रखा है, तीन प्लस का दो कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे दिख रहा है, तो यही दो आपका आंसर हो जाएगा। माइनस का तीन दे रखा है आपको यहाँ पे, तो माइनस का तीन का मतलब कि x square minus alpha plus beta होता है, यानी ऑलरेडी माइनस लगा होता है, तो इसका साइन क्या करना, चेंज कर देना था, माइनस माइनस हो जाएगा आपका प्लस, तो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस दो। इसको बात को समझ लीजिए कैसे लिखा जाता है कि x square minus alpha plus beta x plus में अल्फा इंटू बीटा। तो ये जो माइनस लगता है आपको इस बात को ध्यान देना है कि अगर इसका वैल्यू कुछ माइनस में दिया तो माइनस माइनस मिलकर क्या होता है, यहाँ पे प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए योग के लिए क्या दे रखा है माइनस, इसलिए माइनस माइनस मिलकर प्लस हो गया, ठीक है। चलिए बढ़ते फटाक से आगे की तरफ। देखिए इस क्वेश्चन में दे रखा है क्वेश्चन कि यदि बहुपद x square minus k x plus eight के शून्यकों का योग छः हो तो के का मान क्या होगा। अब योगफल के दे रखा है, देखिए यहाँ पे कि योगफल क्या होता है, माइनस का बी बटे ए होता है ना, और माइनस का बी बटे ए का मान दे रखा है, शून्यकों का कितना देखा है सिक्स, तो योगफल का मतलब सिक्स बराबर माइनस का बी बटे ए, तो माइनस के बी जगह पे क्या दे रखा है, माइनस का के दे रखा है, तो माइनस तो रहेगा ही रहेगा, साथ में माइनस का के आएगा, और ए के लिए कितना दे रखा है कुछ नहीं तो एक, तो एक माइनस से माइनस खत्म, के का मान कितना हो गया सिक्स, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है, यानी सिक्स आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। फिर से वापिस मजेदार क्वेश्चन आ गया कि यदि क्यूबिक क्वेश्चन है ना, टू एक्स क्यूब प्लस में x square minus five x plus दो के शून्य को अल्फा बीटा हो तो alpha plus beta plus gamma का बताना है। देखिए alpha plus beta plus gamma के लिए क्या दे रखा है, alpha plus beta plus gamma के लिए माइनस का बी बटे ए होता है फॉर्मूला, ये होता है। तो माइनस का बी कितना होगा बच्चों, इसमें बताइए। माइनस का बी के लिए यहाँ पे होगा आपका वन, तो माइनस का वन, और ए के लिए दो, तो माइनस का ए बटे एक बटे दो। ऑप्शन चेक करो, माइनस का एक बटे दो कौन सा गया, ऑप्शन नंबर सी गया आपका। ठीक है, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। X square plus two x plus one के शून्यक निम्नलिखित में से कौन होंगे, इसका शून्यक बताना है। That means इसको आपको फैक्टराइज करके इसका आंसर निकालना है, या फिर यूँ कह लो कि इसको उठा के यहाँ पे वैल्यू प्लेस कीजिए, जो आएगा सो होगा। देखिए सब में आपका प्लस लगा हुआ है, तो कोई भी प्लस वाला पार्ट इसमें रखोगे तो जीरो तो कभी आ नहीं सकता वो, यानी आपको कौन सा पार्ट लेना पड़ेगा, निगेटिव वाला। और निगेटिव वाला आपको एक ही ऑप्शन दे रखा है, that means minus one minus one इसका आंसर होगा। आप चाहो तो इसको द्विघात समीकरण की तरह तोड़ सकते हो, या फिर दिमाग लगा के थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो पता चलेगा शून्य होने का मतलब कि जो भी वैल्यू दे रखा है इसको इसमें प्लेस करने पर इसका वैल्यू कितना आएगा, जीरो। लेकिन देखिए अगर वन रखते हो तो वन का square one, two into one two, one वापस फोर हो जाएगा। तो प्लस मान प्रति आपको कभी जीरो हो नहीं सकता है क्योंकि कैंसिल होगा नहीं। तो आपको कौन सा मान लेना पड़ेगा, निगेटिव ही, और निगेटिव माइनस वन, जैसे ही माइनस वन रखोगे तो ये आपका वन, ये आपका माइनस टू और फिर से वन, तो वन वन टू, टू में माइनस टू कटेगा जीरो, जीरो आएगा, यानी कि ए आंसर होगा। ठीक है, देखते हैं एक और क्वेश्चन। द्विघात बहुपद के शून्य की अधिकतम संख्या कितनी होती है? द्विघात बहुपद पूछा गया है, द्विघात और बहुपद शून्यकों की संख्या अधिकतम कितनी होगी, तो द्विघात है तो दो ही होगा, तीन थोड़ा ना हो जाएगा। एक और देखते हैं कि m के किस मान के लिए माइनस चार बहुपद इतना इतना का शून्यक होगा, यानी कि m का कौन सा ऐसा वैल्यू रखेंगे किस मान के लिए कि माइनस चार जो होगा इसका आंसर निकल जाएगा जीरो। तो आपको क्या करना है, बस लिख लीजिए इसको, दे रखा है आपको क्या कि x square minus x minus में टू एम प्लस टू बराबर जीरो कर देना है, किस लिए, तो x बराबर माइनस चार पर। चलिए यहाँ पर सॉल्व करते हैं कि x square minus x minus two m plus two equal to zero लाना होगा, कब, जब m का x का मान माइनस चार हो, ऑटोमेटिक निकल जाएगा। तो माइनस चार का स्क्वायर करोगे तो आपका सोलह, माइनस का माइनस रहेगा, माइनस चार रखोगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस का चार, माइनस में टू एम और प्लस में टू बराबर में जीरो। सोलह चार होता है बीस, बीस इधर जाएगा तो हो जाएगा आपका माइनस बीस, सोलह चार बीस हुआ इधर, ये बीस जाके इधर जाएगा तो माइनस बीस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये पार्ट ज्यों का त्यों रहेगा, माइनस से माइनस राफ साफ कर लीजिए तो टू एम बराबर बीस में से दो घटेगा अठारह, ये दो घट जाएगा इधर अठारह और ये दो से कट जाएगा आपका नौ बार में, यानी एम का मान कितना हो गया नाइन। और नाइन इसका देखिए ऑप्शन कितना दे रखा है आपको, ऑप्शन दे रखा होगा आपको नाइन नंबर सी में। तीस क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, आगे क्वेश्चन देखते हैं। Question number thirty one, x square minus two x minus तीन, x square minus two x minus तीन, इसका आपको शून्यक निकालना है, that means इसको फैक्टराइज करके आंसर निकालना है। बताइए गुना करने पर तीन आ जाओ माइनस में, तो क्या कीजिएगा यहाँ पे माइनस का तीन और प्लस का वन कर लीजिएगा। देखिए तो गुना करने पर माइनस तीन आ जाएगा आपका, माइनस तीन गुने हुआ माइनस तीन, और दोनों को जोड़िएगा तो माइनस का टू भी आ जाएगा, सेटिस्फाइड है। अब आपको क्या करना है, बस साइन चेंज कर लेना है। तो इसका जो भी कोफिशिएंट उससे डिवाइड भी करते हैं, लेकिन कुछ नहीं दे रखा है यहाँ पे, एक दे रखा है तो एक से डिवाइड करने से कोई मतलब बनता नहीं है आपको। तो माइनस तीन साइन चेंज कीजिएगा तो प्लस का तीन और प्लस का वन चीज का साइन चेंज कीजिएगा तो माइनस का वन, that means plus का तीन और माइनस का वन ही इसका आंसर होगा।
कौन सा जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ये आपका कॉन्सेप्चुअल चीज़ है, इसको आप याद कर लो, ट्रिक समझो, जो समझो समझ लो आप इसको, ठीक है। फैक्टराइज करने के बाद साइन चेंज जरूर कीजिएगा, इस बात को आप नोट करो, साइन चेंज जरूर करना है आपको। चलिए आगे देखते हैं, फटाक से देखते हैं आगे क्वेश्चन कि एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस आठ के शून्यक अल्फा तथा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा के मान क्या होंगे। अल्फा प्लस बीटा का मान पूछा गया, अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होता है बच्चों बताओ जल्दी से फटाक से, कितना बार रिपीट कर गया। माइनस का बी बटा ए होता है, तो माइनस का बी मतलब पाँच और ए का मतलब कुछ नहीं तो एक, यानी माइनस का पाँच ही इसका आंसर होगा। माइनस का पाँच का आंसर है ऑप्शन नंबर सी देख रहा है आपको। आगे बढ़ते हैं फटाक से आगे, फिर से अगेन एक और क्वेश्चन इसी तरह से धमाकेदार, पाँच वाई स्क्वायर माइनस में चौदह वाई प्लस आठ के शून्यकों का योगफल, धुआं धुआं छुड़ा दीजिएगा ऐसा क्वेश्चन को मिलेगा तो। फिर से वही बात, अल्फा प्लस बीटा पूछा है, शून्यकों का योग मतलब कि माइनस का बी बटा ए, माइनस का बी बटा ए का मतलब क्या हो गया बच्चों, माइनस का फोर्टीन, माइनस का फोर्टीन और एक माइनस तो पहले से लगा हो तो माइनस लगा दीजिए फिर से, और ए का मान पाँच यानी कि माइनस माइनस कट जाएगा आपका, चौदह बटे चौदह बटे पाँच आपका आंसर हो जाएगा। तो चौदह बटे पाँच कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, समझ गए बात। आगे देखते हैं, फिर से देखिए क्या दे रखा है, यदि बहुपद एफ एक्स इतना इतना का मूल एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हो तो के का मान क्या होगा, और ऑप्शन आपके पास कुछ इस तरह से है, ठीक है। मूल जो होंगे इसके व्युत्क्रमानुपाती होंगे, मूल व्युत्क्रमानुपाती होने का मतलब कि अगर एक अल्फा है तो दूसरा क्या होगा, एक बटा बीटा हो जाएगा, आपस में क्या है उलट पुलट कर रखा है, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे कि अगर एक अल्फा है तो दूसरा क्या होगा, एक बटा बीटा, और इन दोनों का क्या करेंगे अगर इक्वल कर देते हैं तो अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या हो गया बच्चों, आपके पास एक हो जाएगा। व्युत्क्रमानुपाती व्युत्क्रमानुपाती मतलब का कि जो भी इसका वैल्यू होगा दूसरा क्या होगा उसका जस्ट रिवर्स, और आपस में क्या होगा दोनों इक्वल हो जाएगा, ठीक है। इतना बात समझ गए। तो अल्फा इंटू बीटा बराबर वन हो गया, अल्फा इंटू बीटा का मान वन का मतलब ये आपका सी बटा ए का वैल्यू होता है बराबर वन, और सी बटा ए का क्या होगा, देखिए यहाँ पे के दे रखा है, सी का मान के और ए का मान पाँच बराबर में एक, यानी के का मतलब पाँच हो गया आपका आंसर। तो ऑप्शन नंबर बी जाएगा इसका करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, इतना का शून्यक निकालना फिर से अगेन शून्यक वाला क्वेश्चन आ गया। इजी सा क्वेश्चन होता है कि एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस टू है, तो यानी जोड़ने पर आपको क्या आना चाहिए तीन और गुना करने पर दो, डैट मीन्स आपको प्लस का दो और प्लस का वन ले सकते हो इसको, जोड़ने पर तीन आ गया प्लस का, गुना करने पर प्लस का टू। अब प्लस साइन चेंज करना है तो साइन चेंज करोगे तो प्लस का चीज़ माइनस में और प्लस का चीज़ माइनस में, तो माइनस का टू माइनस का वन इसका आंसर होगा, तो माइनस का वन और माइनस का टू यहाँ पर दे रखा है, ऑप्शन नंबर डी जाएगा इसका। आगे देखते हैं, ये तो और मज़ेदार क्वेश्चन हो गया, ईजी वाला क्वेश्चन है, ये तो बच्चा वाला खेल का क्वेश्चन है। एक्स स्क्वायर माइनस तीन का शून्यक निकालना है तो क्या करना, बराबर के बाद जीरो, तीन उधर जाएगा और रूट लग जाएगा तो प्लस माइनस का ऑप्शन नंबर बी चला जाएगा। ऐसा क्वेश्चन आपने किया है एक बार। चलिए अगेन देखते हैं एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन आपके पास कि अल्फा और बीटा बहुपद दे रखे हैं आपको यहाँ पर, और एक्स स्क्वायर प्लस वन दे रखा है कि मूलक हो तो अल्फा प्लस बीटा एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान क्या होगा आपको बताना है। ठीक है, यहाँ पर देखिएगा कि एक बटा अल्फा दे रखा है आपको और एक बटा बीटा, इसको जरा सॉल्व करोगे आप तो अल्फा इंटू बीटा इसका एलसीएम आएगा और अल्फा प्लस बीटा ऊपर चला जाएगा। तो अल्फा प्लस बीटा के लिए माइनस का बी बटा ए होता है और नीचे होता है आपका सी बटा ए, ए से खत्म, ले देखिए माइनस का बी बटा सी आएगा और माइनस का बी का मतलब माइनस का वन और सी का मतलब अगेन वन, सी का मतलब वन, तो माइनस का वन इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो माइनस का वन क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, फिर से देखिए दे रखा है क्या, मूलों का योगफल। अब मूलों का योगफल मतलब समझते हो कि माइनस का बी बटा ए होता है योगफल, तो माइनस का बी का मतलब माइनस का चार और ए का मतलब एक, यानी सीधा सीधी चार, माइनस माइनस करता हूँ चार आ जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन बहुपद है, बहुपद है बोला है, तो बहुपद होने के लिए आपको कंडीशन पता है कि वेरिएबल पे रूट ना लगे। तो देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर दे रखा है, एक्स दे रखा है, है ना, और आपको क्या दे रखा है, देखिए यहाँ पर एक्स के अंदर रूट लगा रखा है, तो ये तो आपको होगा नहीं, ये तो आपका गलत हो गया। इधर वाला पार्ट में रूट रूट दूर से दिख जाएगा आपको, तो है ना, सूझ जाएगा ऐसे ही, ये भी गलत है। यहाँ पर देखिए फ्रैक्शन पार्ट ऐसे दिख रहा है, यानी सब के सब गलते हैं, तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी जाएगा इसका आंसर। बहुपद कोई नहीं इसमें, सबका सब गलत दे रखा है। चलिए आगे देखते हैं, कौन बहुपद नहीं है, कौन बहुपद नहीं है, बाकी सब तो होबे करेगा ना। देखिए ये जब फंसा के दिया तनी, है ना, लेकिन फंसले है कि रूट पाँच एक्स स्क्वायर है, तो रूट पाँच एक्स स्क्वायर का मतलब की हो गया कि अगर रूट पाँच एक्स स्क्वायर देखोगे आप तो रूट पाँच अंदर रूट पर पाँच लगेगा और एक्स स्क्वायर का सिर्फ एक्स रहेगा, बाकी पार्ट तो सोचा आपको दिख ही रहा है, यानी कि यहाँ का एक्स स्क्वायर जो है ये रूट से हट के सीधे एक्स बच जाएगा, यानी आपको ये पास हो गया, ये भी पास है और ये भी पास है, तो बहुपद ही है, ये बहुपद है, हमको बोला बहुपद न है। ये भी देखिए एक्स क्यू एक्स क्यू है, एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स है, यानी ये भी बहुपद है। आगे देखिएगा ये वाला पार्ट फंस गया यहाँ पर, एक्स प्लस एक बटा एक्स दे ले है बोरा, तो एक्स प्लस एक बटा एक्स दे ले, एक्स प्लस एक बटा एक्स देने का मतलब हो गया आपका कि एक्स प्लस एक्स को जब ऊपर कीजिएगा सिंपलेस्ट फॉर्म में तो माइनस का वन हो जाएगा, और माइनस किसी चीज़ पर लगता है तो बहुपद न कहलाता है। क्लियर, तो ऑप्शन नंबर सी जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे देखते हैं, एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और यहीं पर आपका सफा चट हो जाएगा बहुपद का सारे क्वेश्चन कंप्लीट। आप देखिएगा सब का सब बोर्ड मॉडल क्वेश्चन पूछ ले हैं, है ना। तो द्विघात बहुपद जिसके शून्यक तीन बटा पाँच तथा माइनस एक बटा दो हैं, तो निम्नलिखित में से कौन होगा, ऐसा आपसे क्वेश्चन पूछ दिया है, तो पूछने दीजिए, पूछने का काम है कर लगल, हमको तो बस बताना है। आप समझते हैं इस बात को यहाँ पे कि आपको पता है कि x square minus alpha plus beta, द्विघात बहुपद जिसके शून्यक इतने इतने अल्फा प्लस बीटा एक्स और प्लस में अल्फा इंटू बीटा होता है, तो ये पार्ट रहा आपका अल्फा, ये पार्ट रहा आपका बीटा, बस इसको सॉल्व करना है। तो एक बार लिखते हैं अल्फा का मान कितना दे है, तीन बटा पाँच, और एक बार लिख ले हैं बीटा का मान कितना दे ले माइनस का एक बटा दो। तो इनको निकाल लेते धड़ाक से ना कि अल्फा प्लस बीटा कीजिएगा तो तीन बटा पाँच और माइनस का एक बटा दो हो जाएगा, जोड़ेंगे तो प्लस माइनस माइनस ये कितना आ जाएगा, नीचे लघुत्तम दस, छः में से पाँच गया, माइनस का एक बटा दस आ गया, माइनस का एक बटे दस हो गया जोड़ने पर। और गुना करना भी है आपको अल्फा इंटू बीटा, तो तीन बटा पाँच और गुना माइनस का एक बटे दो, तो माइनस का तीन बटा दस ये हो गया, माइनस का तीन बटा दस। और फॉर्मूला पर बैठा लीजिए जनी थ्राक्सीना, तो x square minus alpha plus beta का मतलब हो गया माइनस का एक बटे दस, माइनस माइनस मिलकर प्लस हो जाएगा, एक्स का एक्स लगा दीजिए, और अल्फा इंटू बीटा का मतलब माइनस का तीन बटे दस बराबर जीरो ठोक दीजिए इन्हें। लघुत्तम निकालिए कितना आएगा, दस आएगा, इन्हें आपका दस एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का तीन बराबर में जीरो, दस खत्म कर लीजिए क्रॉस गुना के साथ, तो दस एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस में तीन बराबर में जीरो, यही आपका आंसर हो जाएगा। यानी इसी को तोड़िएगा ना तो इतना आंसर आपको आ जाएगा। तो दस x square plus x minus तीन देखना, तो दस x square plus x minus तीन ये दिख रहा है आपको, यहाँ पर देखिए माइनस दे रखा है, यहाँ पर माइनस दे रखा है, है ना। यहाँ पर देखिए हमें की आया है, फंसा दिया है, प्लस एक्स माइनस तीन, तो प्लस एक्स माइनस तीन, तो ये वाला आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देख रहा है कितना क्लोज क्लोज दे ले हैं, सब में दे ले हैं दस एक्स स्क्वायर, बस तनका से नहीं पेशेंस रख के मारिएगा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका 41 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव जो है खत्म हो गया है। आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा, एक आध तनको ना आगे तना तनको पीछे, पूरा पूरे सॉल्व कर लेना है, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल, तब तक के लिए बाय बाय।